Hello hi good morning friends and all the student. जैसा कि आप जानते हैं कि लॉकडाउन के चलते ऑफलाइन क्लासेज नहीं चल पा रही हैं, जिसके तहत बाबा हनुमान दास स्कूल बसावता खुर्द की तरफ से Online Classes स्टार्ट की जा रही हैं। और आज की क्लास मैथ की स्टार्ट की जा रही है, टेंथ क्लास, दसवीं क्लास। हमारा टॉपिक है बीजगणित का, दसवीं क्लास का, जो पाँच की प्रश्नावली है बीजगणित। बीजगणित में पाँच की प्रश्नावली है समांतर श्रेणी, अर्थमेटिक प्रोग्रेशन। अर्थमेटिक प्रोग्रेशन मतलब नाम से ही पता चल रहा है कि समांतर श्रेणी एक सीरीज है जिसमें पद होते हैं वो समान अंतर पे होते हैं। समान अंतर पे होने के कारण उसको, समान अंतर पे होने के कारण उसको क्या कहा जाता है, समांतर श्रेणी कहा जा, कहा जाता है। उसको हम उन पदों को इस प्रकार लिखेंगे, A one, A two, A three, A four, dot dot, A N minus one और ए एन। ये लास्ट हुआ पद, ये प्रथम पद है, ये दूसरा पद है, ये तीसरा पद है, ये चौथा पद है। इस प्रकार इन पदों में अंतर समान होता है। क्या होता है, इन पदों में अंतर समान होता है, इसीलिए इस श्रेणी को, इस सीरीज को समांतर श्रेणी कहते हैं। समांतर श्रेणी को व्यापक रूप में इस प्रकार भी लिखा जाता है ए, और इस ए यानी जो प्रथम पद होता है, इस प्रथम पद में, इस प्रथम पद में जो समान अंतर जोड़ते हैं, समान अंतर यानी जैसे आपको एग्जाम्पल देके बताऊंगा अभी, ए प्रथम पद हो गया, इसमें जो कुछ जोड़ा है डी, जो जोड़ते हैं वो अगला पद बन जाता है, और इस अगले पद में डी जोड़ते हैं तो दो डी हो गए प्लस में ए, इस प्रकार ये सीरीज बन गई जिसमें ए हो गया, ये प्रथम पद हो गया, डी हो गया, वो क्या हो गया, सार्वंतर हो गया। एक समांतर श्रेणी होती है यदि उसके अंतर, एक समांतर श्रेणी तभी होती है जब उसके पदों का अंतर, जैसे पदों का अंतर A two minus A one यानी दूसरे पद में पहला पद घटाएंगे और तीसरे पद में दूसरा पद घटाएंगे, चौथे पद में तीसरा पद घटाएंगे, तब इन पदों का अंतर होगा ना वो समान होगा, तो वो समांतर श्रेणी कहलाएगी। एक ये भी डेफिनेशन है इसकी। जैसे एग्जाम्पल के तौर पर हम लेते हैं दो पाँच आठ ग्यारह, ये लिया हमने, लिया, लेने के बाद में हम लेते हैं और इसमें देखते हैं फिर ये समांतर श्रेणी है कि नहीं। तो इसमें देखो दूसरा पहला पद दो है प्रथम पद, दूसरा पद पाँच है, तीसरा पद आठ है और चौथा पद क्या है ग्यारह। इस प्रकार आगे आगे चलते हैं। तो इसमें देखते हैं अंतर, दूसरे पद में से और पहला पद घटाते हैं तो कितना आता है, तीन आता है। इसी प्रकार तीसरे पद में दूसरा पद घटाते हैं तो कितना आता है, तीन आता है। इसी प्रकार ग्यारह में से यानी चौथे पद में से तीसरा पद आठ घटाते हैं तो क्या आता है, तीन। तो जो ये तीन आया है ये क्या है, ये सार्वंतर है, जिसे सार्वंतर को हम डिनोट करते हैं A two minus A one equal होता है, जिसे पाँच है यहाँ पे दूसरा पद और यहाँ पे प्रथम पद यानी ए वन कितना है दो, घटाया कितना बच गया यानी माइनस किया कितना बच गया, तीन बच गया। इसी प्रकार यहाँ देखो हमने दूसरा एग्जाम्पल लिया है, जैसे एग्जाम्पल लिया पंद्रह है, तेरह है, ग्यारह है, नौ, तो इस प्रकार लेने पे प्रथम पद क्या हो गया, इसको प्रथम पद यानी प्रथम पद को ए यानी ए से डिनोट करते हैं, तो प्रथम पद पंद्रह और पर दूसरा पद यानी द्वितीय पद हो गया तेरह, तो तेरह यानी द्वितीय पद में से हमने क्या घटाया, क्या घटाया, पंद्रह घटाया, घटाने के बाद क्या बच गया, माइनस के दो। इसी प्रकार ग्यारह में से तेरह घटा दिए तो माइनस के दो। इसी प्रकार नौ में से माइनस के दो बच गए ग्यारह घटाने के बाद में। तो इनमें देखो अंतर क्या आया है, समान आया है। समान आने से ये क्या बन गई, एक समांतर श्रेणी बन गई। तो हमें पता चल गया ना समांतर श्रेणी। अब इसके मैं एग्जाम्पल देता हूँ आपको, उनको सोल्व करना है, ठीक है। देखो क्वेश्चन क्या है इसमें, क्वेश्चन में देखते हैं क्वेश्चन क्या है। निम्नलिखित निम्नलिखित में से कौन कौन सी समांतर श्रेणी है, यदि वह समांतर श्रेणी है तो उनके प्रथम पद और सर्वांतर ज्ञात करो। मतलब इसमें यह पूछा गया है इस क्वेश्चन में कि कौन कौन सी समांतर श्रेणी है, अगर समांतर श्रेणी है तो उसके प्रथम पद और सर्वांतर ज्ञात करो। तो हम पहले चेक करेंगे ये सीरीज है ना, ये श्रेणी है, ये समांतर श्रेणी है क्या, एपी है क्या, अर्थमेटिक प्रोग्रेशन है क्या। तो इसमें ये देखते हैं, पहले हमको बताया गया है, क्या बताया गया है कि ये तो क्या हो गया, प्रथम पद है, जैसे मान लें ये प्रथम पद है, मान लो प्रथम पद है, प्रथम पद ए वन, ए वन कितना है माइनस पाँच, ए टू क्या है, ए टू है माइनस एक, और ए थ्री क्या है, ए थ्री है तीन, ठीक है। अब इसमें ये करने के बाद क्या करोगे, हम डी सार्व अंतर ज्ञात करेंगे। डी से हमें पता चल जाएगा अगर इनका अंतर है ना, वो अगर वो सार्व अंतर समान आता है तो ये समांतर श्रेणी है। तो ए टू डी ज्ञात करते हो, डी इक्वल क्या करते हैं, A two minus A one, यानी कहने का मतलब है दूसरे पद में पहला पद घटाएँगे, घटाया पद, दूसरा पद क्या है माइनस एक, और ये घटाएँगे तो माइनस पाँच है, तो घटाया माइनस माइनस पाँच, घटा दिया यहाँ से। घटाने के बाद क्या देखो माइनस एक और माइनस और माइनस को मल्टीप्लाई किया, क्या हो गया प्लस हो गया, प्लस के पाँच। अब बचेंगे कितने, यानी प्लस के पाँच में से माइनस को एक किया तो घटाया, मतलब घटाया तो ये क्या हो गया चार हो गया, यानी डी का मान कितना आ गया फोर आ गया, चार आ गया। इसी प्रकार ये करके देखेंगे A D equal A three minus A two, यानी तीसरे पद में से दूसरा पद और घटा के देखते हैं, घटाने का ये देखिए तीसरा पद तीन, तीन माइनस तीन माइनस माइनस एक, ये कितना हो जाएगा अब देखियो कितना हो गया तीन प्लस एक, यानी माइनस और माइनस को मल्टीप्लाई कितना हो गया प्लस हो गया, तो ये अब कितना हो गया चार हो गया। यानी कहने का मतलब है यहाँ सार्व अंतर बराबर आ रहा है, सार्व अंतर क्या है बराबर है, अतः अतः क्या है एक समांतर श्रेणी है, अतः समांतर श्रेणी है, ठीक है। यह श्रेणी क्या है समांतर श्रेणी है, और समांतर श्रेणी है तो प्रथम पद क्या हो गया इसमें, प्रथम पद यानी प्रथम पद क्या होता है, जो सीरीज का पहला पद होता है वही प्रथम पद होता है। तो प्रथम पद ए, ए क्या हो जाएगा माइनस पाँच, ए क्या हो जाएगा इसका माइनस पाँच हो जाएगा, जो ये दे रखा है ए, ये क्या हो जाएगा माइनस पाँच, ए क्या हो जाएगा ए हो जाएगा। और डी आपको पता है डी क्या होगा A two minus A one, यानी कितना हो गया, कितना हो गया बच्चों चार हो गया, कितना हो गया चार, जो हमने ज्ञात किया है। इस प्रकार ज्ञात कर लेंगे। और अब मैं आपको क्वेश्चन दूंगा, क्या दूंगा, पाँच छः क्वेश्चन दूंगा, उनको करके देखना। चलो ठीक है।